So hey guys, welcome again. So database management system के इस वीडियो सीरीज में हमने लास्ट कुछ वीडियो में जो है ई आर मॉडल के कंसेप्ट के बारे में जो है हमने गो थ्रू किया था। अब हम इनसे आगे बढ़ेंगे और आज से जो है हम एक नए यूनिट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। सो, इस यूनिट के अंदर जो है मैं आपको रिलेशनल मॉडल के बारे में जो है बताने वाला हूँ। सो, हमारे रिलेशनल मॉडल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर डेटाबेस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूँ तो ये भी मॉडल जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सो, अब ये रिलेशनल मॉडल में हमें करना क्या होता है और बेसिकली सबसे पहला क्वेश्चन अराइज होता है कि ये मॉडल है क्या। तो हर एक चीज़ जो इन डिटेल में इस वीडियो सीरीज में मैं आपको बताने वाला हूँ। सो वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन आपके माइंड में आएगा, what is relational model. So हमारा रिलेशनल मॉडल है क्या। सो, इसका कुछ पॉइंट जो है मैंने लिख रखा है, उन पॉइंट को जो है हम step by step go through करते हैं और उससे जो है हम समझते हैं कि हमारा रिलेशनल मॉडल बेसिकली होता क्या है। तो जो हमारा रिलेशनल मॉडल है इसको प्रपोज किया था E F Codd in nineteen seventy में। सो I think ये चीजें क्लियर होगा। सो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, this model was all about organizing the data in the form of relation table in row and column. So हमारा जो रिलेशनल मॉडल है ना, यहाँ पे हम क्या बातें करते हैं, जो हमारा ये मॉडल है इसमें हम अपने डेटा को जो है ऑर्गेनाइज करना हम सीखते हैं और कौन से फॉर्मेट में हम अपने डेटा को ऑर्गेनाइज करेंगे। तो रिलेशन या टेबल, जो आप टेबल यूज करते हो, अगर आपने एक्सेल यूज किया होगा तो वहां पे आप जो भी डेटा स्टोर करते हो वो एज अ टेबल फॉर्मेट में होता है, तो उसको आप जो है टेबल बोल दो या रिलेशन बोल दो, यहाँ पे बात सेम ही है। सो हमारा जो रिलेशनल मॉडल है यहाँ पे हम बेसिकली अपने डेटा को जो है ऑर्गेनाइज करते हैं कौन से मॉडल में, टेबल के मॉडल में। Table in the sense relation, table मैंने आपको इजीली वर्ड बताया, रिलेशन जो हम यहाँ पे यूज करेंगे अपने इस मॉडल के अंदर। सो अगर रिलेशन आया that means table, table के अंदर हमारा क्या होगा, रो एंड कॉलम। तो यहाँ पे जो भी डेटा स्टोर करोगे आप, किसी भी इंफॉर्मेशन को आप स्टोर करने जाओगे तो वो जो हमारा as a row and column के रूप में होगा विद इन अ टेबल या रिलेशन, आप जो भी बोलो। तो मेन चीज समझ में आ गया कि हमारा ये रिलेशन मॉडल क्या है। ओके, सो यहाँ पे एक चीज मैं और आपको क्लियर कर देता हूँ कि हमने कुछ वीडियो पहले जो है ई आर मॉडल के अंदर जो है रिलेशनशिप के कंसेप्ट के बारे में जो है हमने गो थ्रू किया था। तो वो जो रिलेशनशिप है और ये जो हमारा रिलेशनल मॉडल है, बोथ are different, दोनों का कहीं कोई लिंक नहीं है एज ऑफ now. सो कभी आप माइंड में ऐसा मत लेके चलना कि हमारा जो वो रिलेशनशिप है जो कि हम यहाँ डायग्राम के अंदर बताते हैं सेम चीजें यहाँ पे है, नहीं, ये डिफरेंट टॉपिक है, डिफरेंट कंसेप्ट है, तो इनको जो है हम डिफरेंट वे से समझने वाले हैं। सो वही पॉइंट है, the relation in relation model is different from relation in E R model. So यहाँ पे जो हमारा रिलेशन मॉडल है, यहाँ पे रिलेशन इन the sense हमारा टेबल कहलाएगा, राइट। टेबल के अंदर जो डेटा स्टोर होने वाला, और in relation model relation refer to a table in which data is organized in the form of row and column. So पहले ही मैंने बताया कि दोनों चीजें जो है डिफरेंट है, तो कभी आप ये कंफ्यूज मत होना, राइट। सो I hope आपको रिलेशनल मॉडल का basic आइडिया लग गया होगा। तो जब कभी भी अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट आता है डेटाबेस को लेकर, तो आपका काम कैसा स्टार्ट होगा, तो सबसे पहले जो है आप उसको ई आर मॉडल के अंदर जो है कन्वर्ट करोगे, जहां पे आप जो ई आर डायग्राम बनाते हो, और then जो है वो ई आर डायग्राम के थ्रू जो है आप रिलेशनल मॉडल जो है बनाओगे। तो अभी रिलेशनल मॉडल हम कैसे क्रिएट करेंगे आ, मैं आपको बताने वाला हूँ। Don't worry, हर एक टर्म्स को जो है हम गो थ्रू करेंगे। और जब हमारा रिलेशनल मॉडल बन जाता है then जो है the relational model is implemented using the relational database management system which is R D B M S. So three step में जो है हमारा काम होता है। सबसे पहले हमें एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट मिला, then उस प्रॉब्लम स्टेटमेंट का हमने ई आर मॉडल बनाया, then उस ई आर मॉडल को जो है हम रिलेशनल मॉडल में कन्वर्ट करेंगे, जहां पे हमारा डेटा जो है as a relation as a table आने वाला है। और then जो है जो हमारा ये रिलेशनल मॉडल है, जो भी हमने अभी डेटा स्टोर किया, इसको हम using R D B M S through जो है डेटा को इंप्लीमेंट करने वाले हैं। सो, यहाँ पे जो है आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि what is the meaning of R D B M S. R D B M S in the sense relational database management system. ये बेसिकली होता है क्या, तो इनके बारे में जो है एक बार basic चीजें गो थ्रू कर लेते हैं। सो, हमारा जो R D B M S है is a type of database. So हमारा ये एक तरीके का डेटाबेस है that store and provide access to data point that are related to one other. So ये हमें क्या करेगा, अगेन डेटाबेस है तो डेटाबेस हमें क्या करता है, दो या दो से ज़्यादा डेटा को आपस में जो रिलेट करता है और वो उस पर जो भी हमें बेसिकली क्रड ऑपरेशन करना है। अभी क्रड ऑपरेशन क्या होता है आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे। तो ये सारे टास्क जो है हम यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमने यहाँ पे क्या लिख रखा है, R D B M S store data in tables या रिलेशन। सो ये बेसिकली रिलेशनल मॉडल को यूज करते हैं R D B M S. यहाँ पे जो हमारा डेटा स्टोर होगा R D B M S के अंदर जो डेटा स्टोर होगा वो टेबल या रिलेशन, टेबल या रिलेशन दोनों सेम है। तो R D B M S के अंदर जो भी डेटा आप स्टोर करने वाले हो, यहाँ पे डेटा जो है एज अ टेबल के फॉर्म में जो है हमारा यहाँ पे डेटा स्टोर होगा, राइट। सो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो it is based on the relational model. So already मैंने आपको बताया कि R D B M S basically relational model पे बेस्ड है। सो रिलेशनल मॉडल का मतलब क्या हो जाता है कि हर एक के पास रो होगा और कॉलम होगा जो कि हमारा टेबल कहलाता है, राइट। सो ये पॉइंट भी जो है क्लियर हो गया। अगर मैं R D B M S के एग्जांपल की मैं बात करूं तो ओरेकल, माईएसक्यूएल, आई बी एम, ये जितने भी आप सॉफ्टवेयर यूज करने वाले हो, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम यूज करने वाले हो, ये सारे सॉफ्टवेयर जो है R D B M S को जो है सपोर्ट करता है। That means कि ओरेकल, माईएसक्यूएल और आई बी एम, ये जितने भी आप जो है D B M S use करोगे, बेसिकली इसके पास डेटा कैसे स्टोर होगा, एज अ टेबल के फॉर्म में जो यहाँ पे डेटा स्टोर होने वाला है। तो I hope आपको R D M R D B M S का जो basic आइडिया लग गया होगा। सो, और फर्दर जो है हम आगे बढ़ते हैं और R D B M S को अगर हमें ऑन पेपर अगर रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे, और अगर रिप्रेजेंट करेंगे तो वहाँ पे ऑफकोर्स कुछ पॉइंट आएगा, कुछ टर्म्स आएगा, उन टर्म्स को जो हम गो थ्रू करते हैं। तो अगेन सेम एग्जाम्पल लेते हैं जो कि हमने ई आर डायग्राम के अंदर जो लिया था। अगेन वही कि हमारे पास जो है स्टूडेंट है। सो अगर स्टूडेंट के लिए मान के चलो हमें टेबल बनाना है, राइट, टेबल पे ही काम होगा R D B M S के अंदर।
तो टेबल जो अगर हम बनाएंगे तो वहाँ पे और भी चीजें आएगा, कॉलम आएंगे, रो आएंगे। तो उस कॉलम और रो के अंदर क्या क्या चीजें आने वाले हैं उनके बारे में जो हम गो थ्रू कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं रिलेशनल मॉडल के अंदर अपने डेटा को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा वो चीजें जो है बताने वाला हूं फॉर स्टूडेंट। सो स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हम देखते हैं। सो अगेन सो हमारा R D B M S which is a related to relational model. So relational model के अंदर हमारा जो डेटा रिप्रेजेंट होगा वो किसके फॉर्म में होगा, तो रो एंड कॉलम के फॉर्म में। सो रो एंड कॉलम कहाँ पे अवेलेबल होगा, तो ये टेबल के अंदर होगा। तो ये जो हमारा पार्ट है which is a row, already आप जानते होंगे, और ये जो यहाँ से लेके जो हमारा ये वाला पार्ट है ये हमारा जो एक कॉलम कहलाता है। तो ये बेसिकली एक टेबल हो चुका है। सो टेबल के अंदर दो चीजें होंगे, रो होंगे और कॉलम होंगे। सो let's assume यहाँ पे मैं कुछ इन्फॉर्मेशन को जो है ऐड कर रहा हूँ। सो कॉलम के अंदर जो है हमारा क्या होगा, स्टूडेंट का आईडी होगा, नेम होगा, कोर्स आईडी होगा, एड्रेस होगा, फोन नंबर होगा और then जो है कंट्री होगा। That means student के लिए यहाँ पे मैंने एक टेबल क्रिएट किया है, रिलेशन क्रिएट किया है, जिसके पास स्टूडेंट के पास जो हमारा इंफॉर्मेशन स्टोर होने वाला है which is student I D, name होगा, then उसका कोर्स आईडी होगा, एड्रेस होगा, फोन होगा और कंट्री होगा कि कहाँ से वो बिलोंग कर रहा है। तो ये सारे इंफॉर्मेशन जो हमारा स्टोर करना है किसी भी स्टूडेंट के लिए, अगर हम स्टूडेंट का टेबल बनाने वाला है तो ये यहाँ पे जितने भी आपको टर्म्स दिख रहे हैं which is student I D, name, course I D, address, ये सारे टर्म्स जो है हमारे टेबल के अंदर, इसको हम क्या कहते हैं, एट्रीब्यूट बोलते हैं। सो एट्रीब्यूट को ऑलरेडी हमने पहले भी ईआर डायग्राम के अंदर देखा है। सो बेसिकली हमारा एट्रीब्यूट होता क्या है, ईआर डायग्राम के अंदर हमने देखा था एंटिटी का कोई भी प्रॉपर्टी, बट हमारा रिलेशन के अंदर क्या हो जाएगा, किसी भी टेबल का जो प्रॉपर्टी है बेसिकली वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, एट्रीब्यूट्स का काम करेगा। सो ये जो टर्म्स आपको दिख रहे हैं which is a attribute. So जो भी टर्म्स यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ आप इसको राइट डाउन कर सकते हो या इसका नोट्स भी आपको नीचे मिल जाएगा, तो वहां से जो है आप एक बार एक जो भी थ्योरेटिकल पार्ट है उनको भी जो है गो थ्रू कर लेना। तो यहाँ पे student I D, name, course I D, address, phone number, country, ये हमारे लिए जो है इन रिलेशन मॉडल के अंदर स्टूडेंट टेबल के लिए एट्रीब्यूट का काम करेगा। तो यहाँ पे टोटल कितने एट्रीब्यूट है, तो यहाँ पे total I think one two three four five और सिक्स, तो सिक्स जो है हमारा यहाँ पे एट्रीब्यूट हो गया। नेक्स्ट जो यहाँ पे मैं टर्म्स यूज करने वाला हूँ जो कि हम रिलेशनल मॉडल या किसी भी टेबल के लिए हम यूज करेंगे which is a tuple. So tuple क्या होता है, सो let's assume यहाँ पे आप जो है किसी भी स्टूडेंट का इंफॉर्मेशन फिल करोगे। मान के चलो एक यूजर आया, एक स्टूडेंट आया जिसका इंफॉर्मेशन जो है आपने यहाँ पे इंसर्ट किया। सो let's assume कि स्टूडेंट का जो आईडी ये रहा आकाश, then उसने कोर्स ये ये परचेज किया, एड्रेस ये है, फोन ये है और कंट्री ये है। तो यहाँ पे जो हमारा ये रो है बेसिकली टपल कहलाएगा। तो किसी भी टेबल के लिए आप किसी भी स्पेसिफिक रो को जो है आप टपल बोल सकते हो। तो ये हमारे लिए फर्स्ट टपल हो जाएगा। तो एज ऑफ now हमारे पास एक ही रिकॉर्ड है, इसलिए हमारे पास जो ये एक ही टपल होगा, फर्स्ट टपल। तो टपल समझ में आया। तो tuple is a row in a table, basically आप ये कह सकते हो किसी भी टेबल के अंदर जो रो है ना वो हमारे लिए जो टपल का काम करेगा। अगर मान के चलो यहाँ पे मैं सेकेंड रो को भी फिल कर दूं कुछ इस तरीके से वन जीरो सेवन बाय बीना और then जो भी इंफॉर्मेशन है, तो यहाँ पे जो हमारा ये सेकेंड रो है बेसिकली ये हमारे लिए क्या कहलाएगा, सेकेंड टपल कहलाएगा। तो ये हमारा सेकेंड टपल हो जाएगा, राइट। सो ये basic चीजें I hope आपको समझ में आया होगा। और then जो हमारा टपल और जो एट्रीब्यूट है, अगर इस दोनों को अगर आप मिला देते हो तो हमारा ये क्या बन जाएगा, पूरे का पूरा जो है टेबल या रिलेशन आप जो भी बोलो ये हमारा जो यहाँ पे हो जाएगा। तो रिलेशन या टेबल दोनों में से जो भी टर्म्स आप बोलोगे काम चलेगा। तो एक और भी आप जो है इसका डेफिनेशन दे सकते हो टेबल का कि combination of tuple and attributes is known as a relation in relational model. So I hope ये basic टर्मोलॉजी जो है क्लियर होगा। नेक्स्ट जो टर्मोलॉजी यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ which is a degree. So degree क्या है, तो the total number of attribute for any entity in a table या रिलेशन। सो किसी भी टेबल या रिलेशन का मैं बात करूं तो उसके लिए हमारा डिग्री क्या कहलाएगा, तो जितने भी एट्रीब्यूट है उसका काउंट, टोटल आप जो है एट्रीब्यूट का काउंट करो। सो अभी ऑलरेडी हमने देखा था कि हमारे पास ये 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 और ये और ये, तो टोटल सिक्स एट्रीब्यूट है। इसका जो डिग्री है, अगर हमें वो डिग्री पता करना है तो डिग्री क्या होगा, total count of attributes for a entity, entity in the sense relation या टेबल जो भी बोलो। तो यहाँ पे जो हमारा डिग्री है which is six, तो डिग्री भी समझ में आ गया होगा। सो नेक्स्ट जो हम यहाँ पे टर्म्स यूज करने वाले which is a cardinality. Cardinality basically हमारा क्या होता है, अगर इसका मैं डेफिनेशन अगर आपको मैं बताऊं, cardinality is a total number of row, row in the sense tuples in a given relation. So किसी भी रिलेशन के लिए, रिलेशन अगेन मैं कह रहा हूँ टेबल, सो किसी भी टेबल के अंदर जितने भी रो है ना वो हमारे लिए जो है उसका टोटल आप काउंट निकालो तो वो हमारे लिए जो है cardinality का काम करेगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो दो रो है, राइट, तो दो रो का इंफॉर्मेशन है, तो इसका cardinality हमारा क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। लेकिन इसको मैं एक स्टेप बैक लेके चलूँ जहाँ पे हमारे पास एक ही रो के अंदर इंफॉर्मेशन होगा, तो एज ऑफ now यहाँ पे हमारे पास एक ही रो का इंफॉर्मेशन है, तो इस समय अगर आप cardinality cardinality निकालने जाओगे तो इसका cardinality हमारा जो वन आएगा। तो I hope आपको ये टर्मोलॉजी भी जो है समझ में आया होगा। सो हमारा ये बेसिकली इसका अगर मैं अगेन डेफिनेशन बता दे रहा हूँ कि टोटल नंबर ऑफ रो या टपल आप जो भी बोलो इन अ गिवन रिलेशन वो हमारे लिए cardinality कहलाएगा। नेक्स्ट जो यहाँ पे मैं टर्म्स यूज करने वाला हूँ which is a relational instance. So relational instance हमारा क्या होता है, relational instance is the identity of a relation या table at a given instance of time. So किसी भी इंस्टेंस ऑफ टाइम के लिए जो हमारा रिलेशन है उसका आइडेंटिटी बेसिकली हमारे लिए जो है रिलेशनल इंस्टेंस कहलाएगा। इसका क्या मतलब, जैसे मान के चलो अभी आपने एक यूजर का जो है इंफॉर्मेशन यहाँ पे स्टोर किया, तो हमारे पास जो एट अ टाइम ये जो इतना इंफॉर्मेशन है इसको जो है हम क्या कह सकते हैं, हमारा एक जो है ये रिलेशनल इंस्टेंस हो गया। लेकिन जैसे ही आपने सेकेंड यूजर को इंसर्ट किया, आपका जो सेकेंड यूजर आया तो सेकेंड यूजर के केस में हमारा जो इंस्टेंस है वो चेंज हो जाएगा, एक नया हमें इंस्टेंस मिल चुका है। सो इसके लिए इस समय जो है हमारा एक नया यहाँ पे इंस्टेंस मिलेगा which is a relational instance. So relational instance समझ में आ गया कि हमारा एक स्पेसिफिक टाइम पे जो है जो इंस्टेंस का जो रिलेशन का हमारा जो आइडेंटिटी है उसको जो है हम रिलेशनल इंस्टेंस कह सकते हैं, राइट। सो ये basic टर्म्स है, I hope आपको समझ में आया होगा। सो जैसे ही आपके टेबल के अंदर कोई भी रिकॉर्ड ऐड या डिलीट होता है तो हमारा जो रिलेशनल इंस्टेंस है वो ऑटोमेटिक जो है चेंज हो जाएगा, राइट। सो आपके पास पहले इतना डेटा था, आपने ऐड किया तो डेटा बढ़ गया तो इंस्टेंस चेंज हो गया, या आपके पास डेटा था उसको डिलीट किया इंस्टेंस चेंज हो गया, तो रिलेशनल इंस्टेंस जो है हमारा चेंज हो सकता है। सो नेक्स्ट टर्म की तरफ हम बढ़ते हैं, तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट टर्म आता है which is a relational key. So relational key basically क्या होता है, ईच टपल या row has multiple attribute, these attribute are known as a relational key. So किसी भी आप टपल के लिए मैं बात करूं, so tuple in the sense, so यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो देखो कोर्स आईडी के लिए बेसिकली हमारे पास जो दो इंफॉर्मेशन है कोर्स आईडी, तो इसको जो हम क्या बोल सकते हैं, एक रिलेशनल की बोल सकते हैं, राइट। रिलेशनल की के बारे में जो है हम और इन डिटेल में बात करेंगे, so don't worry, relational key पे हमें और भी आगे बात करना है। ऑलमोस्ट मैं आपको फाइव टू सिक्स टाइप का जो रिलेशनल की बताने वाला हूँ, तो इसको हम वहां पे समझते हैं और डिटेल में। एज ऑफ now आप जो रिलेशनशिप समझ में आ गया होगा basic आइडिया कि किसी भी टपल या रो के लिए जो हमारा मल्टीपल एट्रीब्यूट है ना उसको जो है हम रिलेशनल की बोल सकते हैं। सो नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पे टर्म्स यूज होने वाला है which is attribute domain. So attribute domain क्या होता है, every attribute has a pre defined value या the score is known as a attribute domain. So इसका क्या मतलब, सो, जब कभी भी अगर आप कोई टेबल क्रिएट करने जाओगे तो टेबल के अंदर जो आप एट्रीब्यूट डिसाइड करोगे तो उस एट्रीब्यूट के पास जो बेसिकली हमारा क्या क्या इंफॉर्मेशन होने वाला है, right. So like student I D अगर आप आ रहे हो तो स्टूडेंट आईडी ऑलवेज जो है हमारा इंटीजर होगा, ऑलवेज इंटीजर होगा ऐसा मैं मानूंगा, तो ये जो है हमारे लिए एट्रीब्यूट डोमेन हो जाएगा। Then अगर आप नेम की बात करोगे तो नेम जो है हमारा वेरकेयर होगा, राइट। सो वेरकेयर और इसका साइज भी आप डिक्लेयर कर सकते हो, मान के चलो fifty, varchar in the sense string. So अभी हमने डेटा टाइप को लेकर कोई बात नहीं किया है तो इसलिए आप समझ सकते हो varchar related to string. So इस तरीके के जो भी आप प्रॉपर्टी यहाँ पे डिफाइन करोगे फॉर एट्रीब्यूट, ये हमारा जो यहाँ पे एट्रीब्यूट डोमेन कहला जाएगा। सो I hope आपको ये सारे basic टर्मिनोलॉजी जो है समझ में आया होगा। तो अभी तक हमने जो भी टर्म्स को गो थ्रू किया उसके बेसिस पे आ, कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के बारे में हम बात कर लेते हैं related to our table. So हमारा जो टेबल है उसके पास जो भी कॉलम के अंदर वैल्यू आएगा उसका डेटा टाइप जो सेम होगा। Let's assume, कहने का क्या मतलब कि आप मैं यहाँ पे स्टूडेंट आईडी का ही मैं बात करूँ तो स्टूडेंट आईडी जो है हमेशा यहाँ पे इंटीजर ही आएगा, इंटीजर ही आएगा। कहीं पे अगर आपने ऐसा डाला ए वन जीरो एट तो ये जो है एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो ये टेबल जो है हमें इंश्योर कराता है जो हमारा relational model है और यहाँ पे जो हम टेबल यूज करने वाले हैं जो भी आप डेटा टाइप उस टेबल के अंदर जो है कॉलम के लिए डिक्लेयर करोगे ना तो उसके अंदर उसी तरीके का डेटा आएगा। अगर आपने यहाँ पे वेरकैर डाल दिया तो यहाँ पे इंटीजर नहीं आ सकता, आपको एरर थ्रो करेगा। तो ये भी जो है हमारा एक प्रॉपर्टी है। साथ के साथ यहाँ पे आप ये भी इंश्योर कर सकते हो कि आपका जो एवरी रो है वो जो डेटा है वो सारा डेटा जो यूनिक हो सकता है। आपके पास ये ऑप्शन मिलता है कि आप इस पूरे रो को जो यूनिक बना के रखो। सो इससे क्या होगा कि जो हमारा रिडंडेंसी है, सो रिडंडेंसी का मतलब क्या होता है कि सेम टाइप का डेटा जो हम अपने पास लेके नहीं आए। अगेन वही नेक्स्ट जो हमारा प्रॉपर्टी हो सकता है, the value of each attribute has be unique. So आप ये डिसाइड कर सकते हो कि आपके पास किसी भी एट्रीब्यूट के अंदर जो है वैल्यू आ रहा है तो वो हमेशा जो है यूनिक हो सकता है। आपके पास ये ऑप्शन मिलता है कि आप जो है नेम को यूनिक बना सकते हो कि अगर आकाश एक बार आपके टेबल के अंदर आ गया तो दोबारा जो है आकाश नहीं आ सकता, बट आकाश के केस में नहीं होगा। लेकिन आप तो यहाँ पे ईमेल आईडी अगर रखोगे तो ईमेल आईडी जो हमारे लिए यूनिक हो सकता है कि एक बार अगर एक ईमेल आईडी आ गया तो वो सेम ईमेल आईडी जो हमारे डेटाबेस के अंदर जो है दोबारा नहीं आना चाहिए। तो इस तरीके के टास्क को जो हम इजीली यहाँ पे कर सकते हैं रिलेशनल मॉडल के अंदर। तो I hope आपको रिलेशनल मॉडल का basic आइडिया जो लग गया होगा। सो हम और इन डिटेल में जो डिप्थ में हम बात करने वाले हैं, don't worry. सो अभी तक हमने जितने भी टर्म्स को गो थ्रू किया है उन सारे टर्म्स को जो आप क्या करोगे खुद से अलग अलग ई आर डायग्राम को जो रिलेशनल मॉडल के अंदर कन्वर्ट करके देखो। I know कि अभी तक मैंने आपको कन्वर्ट करना नहीं बताया, लेकिन आपने basic आइडिया आपको लग गया होगा कि हम किस तरीके से जो कन्वर्ट करेंगे किसी भी ई आर डायग्राम के अंदर जो हमें एंटिटी मिलता है और उसके एट्रीब्यूट को इन रिलेशनल मॉडल। तो ये टास्क जो आप खुद से करना और जो भी टर्म्स वगैरह हमने देखा है तो उनको एक बार जो है खुद से गो थ्रू करना है। इसका जो भी नोट्स और क्विज होगा वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, वहां से जो है आप एक बार गो थ्रू कर सकते हो। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे जो है हम इनसे आगे के टर्म्स के बारे में गो थ्रू करेंगे।